कल से बार बार पूछ रहे थे, बगल की जमीन का रेट पता करो, बगल की जमीन का रेट पता करो। राम जन्मभूमि ट्रस्ट के लोग आदरणीय चंपत राय जी बार बार कह रहे थे, बगल की जमीन का रेट पता करो, वहां तो जमीन महंगी हो गई, वहां तो जमीन महंगी हो गई। झूठ नंबर एक, पहले दिन चंपत राय ने कहा मैं इस मामले की स्टडी करूंगा, जबकि वो तीन महीने से महीने से सुल्तान अंसारी से मिल रहे थे और जमीन का सौदा कर रहे थे। ऋषिकेश उपाध्याय भारतीय जनता पार्टी के मेयर, राम मंदिर के नाम पर चंदा खाने वाले, पैसा खाने वाले, चंदा चोरों की जमात ने, इसके भतीजे का नाम है दीप नारायण उपाध्याय, इसका भतीजा है जो भारतीय जनता पार्टी के मेयर ऋषिकेश उपाध्याय के साथ रहता है और सात जून को इसने ये जमीन खरीदी है। दूसरी बात, आज एक और अंग्रेजी के दैनिक समाचार पत्र ने खुलासा किया, भारतीय जनता पार्टी के लोग कल से बार बार पूछ रहे थे, बगल की जमीन का रेट पता करो, बगल की जमीन का रेट पता करो। राम जन्मभूमि ट्रस्ट के लोग आदरणीय चंपत राय जी बार बार कह रहे थे, बगल की जमीन का रेट पता करो, वहां तो जमीन महंगी हो गई, वहां तो जमीन महंगी हो गई। झूठ नंबर एक, पहले दिन चंपत राय ने कहा मैं इस मामले की स्टडी करूंगा, जबकि वो तीन महीने से महीने से सुल्तान अंसारी से मिल रहे थे और जमीन का सौदा कर रहे थे। उनको घटना के बारे में जानकारी थी। झूठ नंबर दो, फिर बोले सुल्तान अंसारी और रवि मोहन तिवारी के साथ पुराना एग्रीमेंट था, वो हमारे लिए बाध्यकारी था, इसलिए उन्होंने दो करोड़ में जमीन खरीदी, हमने उनसे साढ़े अट्ठारह करोड़ में खरीदी, जबकि सच ये था कि वो एग्रीमेंट ही अट्ठारह मार्च को रद्द हो गया था। झूठ नंबर तीन, चंपत राय ने कहा जमीन का रेट महंगा हो गया, जमीन का रेट ज्यादा है, अगल बगल की जमीन का रेट पता कर लो। भाजपा वाले मुझसे पूछ रहे थे, विश्व हिंदू परिषद वाले मुझसे पूछ रहे थे, राम जन्मभूमि के ट्रस्ट के लोग मुझसे पूछ रहे थे। अरे भाई, आप मुझसे क्यों पूछ रहे थे? चंदा चोरों को तो पता था कि बगल की जमीन का रेट आठ करोड़ रुपए है, आठ करोड़ रुपए।
और अब मैं वो आठ करोड़ रुपए की जमीन का रेट बताता हूं। यह है गाटा संख्या 242। 242 का मतलब कि बगल की जमीन, और इसका भी प्रति वर्ग मीटर, प्रति वर्ग मीटर इसका भी मूल्य है, देख लीजिए कायदे से, अड़तालीस सौ रुपए। जो जमीन, जो जमीन राम जन्मभूमि ट्रस्ट ने रवि मोहन तिवारी और सुल्तान अंसारी से खरीदी, उसका भी रेट है प्रति वर्ग मीटर अड़तालीस सौ रुपए, यानी जमीन बिल्कुल आसपास की है। और जो जमीन कुसुम पाठक से, कुसुम पाठक से जो जमीन सुल्तान अंसारी और रवि मोहन तिवारी ने खरीदी, उसका भी सर, सर, सर्किल रेट है अड़तालीस सौ रुपए प्रति वर्ग मीटर। अब आप लोगों को कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा। अभी ये तीनों जमीन जिसका मैं जिक्र करने जा रहा हूं, इसका सर्किल रेट एक बराबर है। सर्किल रेट बराबर है, यानी जमीन एक ही जगह की है। गाटा संख्या दो सौ तिरालीस, दो सौ चौवालीस, दो सौ छियालीस साढ़े अट्ठारह करोड़ में खरीदी जाती है और गाटा संख्या दो सौ बयालीस आठ करोड़ रुपए में खरीदी जाती है। यह है दस हजार तीन सौ सत्तर वर्ग मीटर और यह है बारह हजार, बारह हजार अस्सी वर्ग मीटर। एक जमीन है बारह हजार अस्सी वर्ग मीटर, एक जमीन है दस हजार अस्सी वर्ग मीटर, दस हजार तीन सौ सत्तर वर्ग मीटर, एक जमीन है बारह हजार अस्सी वर्ग मीटर, एक जमीन है दस हजार तीन सौ सत्तर वर्ग मीटर, एक जमीन का दाम है साढ़े अट्ठारह करोड़ रुपए, एक जमीन का दाम है आठ करोड़ रुपए। ये भ्रष्टाचार है कि नहीं है? ये भ्रष्टाचार है कि नहीं? बिल्कुल बगल की जमीन, बिल्कुल बगल की जमीन, दोनों जमीनों में मात्र सत्रह सौ वर्ग मीटर का अंतर और एक जमीन आठ करोड़ की, दूसरी जमीन साढ़े अट्ठारह करोड़ की। यानी अगर इसी रेट में इसी रेट में आठ करोड़ के रेट को ही अगर हम लोग मान लें, सही मान लें, जिसमें दस हजार तीन सौ सत्तर वर्ग मीटर खरीदा गया है, तो अट्ठारह करोड़ में करीब करीब छब्बीस हजार वर्ग मीटर जमीन खरीदी जा सकती थी। लेकिन आपने बारह हजार अस्सी वर्ग मीटर का दाम लगाया साढ़े अट्ठारह करोड़ रुपए और दस हजार तीन सौ सत्तर वर्ग मीटर का दाम लगाया आठ करोड़ रुपए। इतनी गणित तो कक्षा तीन के बच्चे को भी समझ में आ सकती है, जो चंपत राय जी को समझ में नहीं आ रही, जो भाजपाइयों को समझ में नहीं आ रही, जो विश्व हिंदू परिषद के लोगों को समझ में नहीं आ रही है। मैं फिर कहना चाहता हूं, ये इस देश के करोड़ों राम भक्तों की आस्था के साथ खिलवाड़ है। मैं फिर से कहना चाहता हूं, ये प्रभु श्री राम के मंदिर में घोटाला और भ्रष्टाचार है। मैं फिर से कहना चाहता हूं, प्रभु श्री राम का मंदिर अगर नहीं बन पा रहा है तो इसलिए नहीं बन पा रहा है क्योंकि राम मंदिर के नाम पर घोटाला और भ्रष्टाचार किया जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी के नेता और राम जन्मभूमि ट्रस्ट के लोगों ने मिलके प्रभु श्री राम के मंदिर का पैसा खा लिया। भाजपा के नेताओं को देश और दुनिया के करोड़ों हिंदुओं से माफी मांगनी चाहिए। ये साढ़े सोलह करोड़ रुपए इन बेईमानों से वापस लेना चाहिए, क्योंकि ये इस देश के करोड़ों लोगों की गाढ़ी कमाई का पैसा है और इन बेईमानों को पकड़कर जेल में डालना चाहिए। ये बहुत बड़े चोर हैं और आज के कागज के बाद यह स्पष्ट हो जाता है कि एक नहीं बार बार झूठ बोला गया। चंपत राय को जब पता था कि बगल की जमीन का मूल्य आठ करोड़ है, तो मैं पूछना चाहता हूं चंपत राय जी, क्या अगर आपको अपने पैसे से यह जमीन खरीदनी होती तो आप ठीक बगल की जमीन साढ़े अट्ठारह करोड़ में खरीदते? दस हजार वर्ग फीटर वर्ग मीटर जमीन आठ करोड़ में खरीदते और बारह हजार वर्ग मीटर जमीन साढ़े अट्ठारह करोड़ में खरीदते क्या आप? क्योंकि ये इस देश के करोड़ों लोगों की आस्था का पैसा था, क्योंकि ये इस देश के करोड़ों लोगों की गाढ़ी कमाई का पैसा था और उस पैसे में आपको भ्रष्टाचार और बेईमानी करनी थी, इसलिए ठीक बगल में दस हजार वर्ग मीटर खरीदा जाता है आठ करोड़ में और बारह हजार वर्ग मीटर खरीदा जाता है साढ़े अट्ठारह करोड़ में। ये पैसा कहां गया और इस पैसे की बंदरबाट कहां हुई? रवि मोहन तिवारी से रिश्ता बताया मैंने कि भारतीय जनता पार्टी के मेयर ऋषिकेश उपाध्याय और रवि मोहन तिवारी आपस में रिश्तेदार हैं, उनके समधी का साला है ये। और सात जून को ऋषिकेश उपाध्याय भारतीय जनता पार्टी के मेयर, राम मंदिर के नाम पर चंदा खाने वाले, पैसा खाने वाले चंदा चोरों की जमात ने क्या किया है मैं बता रहा हूं। सात जून को इसने अपने भतीजे के नाम पर एक करोड़ नब्बे लाख रुपए की जमीन खरीदवाई, जिसके आय के स्रोत का कोई अता पता नहीं। इसके भतीजे का नाम है दीप नारायण उपाध्याय। इसका भतीजा है जो भारतीय जनता पार्टी के मेयर ऋषिकेश उपाध्याय के साथ रहता है और सात जून को इसने ये जमीन खरीदी है और ये जमीन खरीदी है एक करोड़ नब्बे लाख रुपए में। महेंद्र नाथ मिश्रा नाम के व्यक्ति से ये जमीन एक करोड़ नब्बे लाख रुपए में खरीदी है। इसके आय के स्रोतों की जांच हो, जांच होनी चाहिए। इसके पास एक, एक करोड़ नब्बे लाख रुपए कहां से आया? सुल्तान अंसारी और रवि मोहन तिवारी के खातों की जांच होनी चाहिए। उनके खाते में जो सत्रह करोड़ गए तो वो कहां गए? इन सारे बिंदुओं की जांच होनी चाहिए। दूध का दूध पानी का पानी हो गया। ये एक करोड़ नब्बे लाख की जमीन इसका भतीजा खरीदता है, भाजपा के मेयर का भतीजा खरीदता है। इसके आय का कोई स्रोत नहीं पता, ये पैसा इसकी आमदनी कहां से हुई कुछ पता नहीं। इसकी जांच कराई जाए। और बड़ी मजेदार बात, सारा कॉकस आज खुल जाएगा, सारे रिश्ते आज बेपर्दा हो जाएंगे। देखिए आप, ये जो एक करोड़ नब्बे लाख में भाजपा के मेयर ऋषिकेश उपाध्याय का भतीजा जमीन खरीदता है, उसमें गवाह कौन है? रवि मोहन तिवारी। ये एक करोड़ नब्बे लाख की निजी जमीन, अपने लिए जमीन, प्रॉपर्टी बनाने का काम, प्रभु श्री राम के मंदिर के चंदे में लूट करके जो भ्रष्टाचार किया गया, उसका सच है, जांच कराओ। ये एक करोड़ नब्बे लाख की जमीन जो भतीजे ने खरीदी, उसमें भी गवाह कौन है? रवि मोहन तिवारी। और 18 मार्च।